So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Realme device में अगर आपका टच वर्क न करे तो इसके क्या क्या रीजंस हो सकते हैं और क्या क्या इसके सॉल्यूशंस हो सकते हैं, वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ठीक है, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। टच अगर ना चले आपके Realme के डिवाइस में तो देखिए दो रीजंस की वजह से आपको ये प्रॉब्लम्स आ सकती है। पहला रीज़न हो सकता है आपका हार्डवेयर का प्रॉब्लम। अगर आपके Realme device में टच अगर डैमेज हो चुका है तो वो तो हार्डवेयर की प्रॉब्लम हुई, उसको सॉर्ट आउट करने के लिए तो आपको आपके Realme device को सर्विस सेंटर भिजाना पड़ सकता है। ठीक है, ये आपको पता चल गया। और अगर प्रॉब्लम होगी सॉफ्टवेयर की तो एक बार आप लोग रिस्टार्ट करके देख लीजिएगा, हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए, या फिर आप लोग एक बार अपडेट करके देख लीजिए अपने Realme की डिवाइस को, आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। ठीक है, तो सिंपल आपको इन मेथड का यूज़ करना है यह प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए। टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.